नमस्कार, Ram TV live dot com में आपका एक बार फिर स्वागत है। कार्यालय महानिदेशक पुलिस राजस्थान द्वारा आयोजित राजस्थान पुलिस परीक्षा 2014 1 जून 2014 को इसका आयोजन किया गया था। पूरा पेपर हम आपको सॉल्व करवाएंगे और उसके साथ साथ बता देना चाहते हैं, राजस्थान पुलिस भर्ती परीक्षा से संबंधित हमने एक सीरीज चला रखी है उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर के 2018 तक के जितने भी पेपर हुए हैं उन सभी का हम आपके साथ सॉल्यूशन करवाएंगे, पूरे प्रश्न आपको बताएंगे। बहुत से ऐसे प्रश्न हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, आप वीडियो को पूरा ध्यान से देखना। सभी वीडियो आप ध्यान से देखोगे तो कम से कम 12 से 15 प्रश्न ऐसे होंगे जो बार बार रिपीट हो रहे हैं। आपके लिए भी 15 प्रश्न बोनस अंक की तरह मिलेंगे, क्योंकि आप भी उन 15 प्रश्नों के उत्तर बेधड़क जल्दी से दे दोगे, आपका समय बचेगा। उससे पूर्व हम आपको बता देना चाहते हैं, यदि आप चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने मित्रों को शेयर कर देना, हो सके तो वीडियो को लाइक कर देना। शुरू करते हैं पहले प्रश्न की ओर। जिस प्रकार अंतर संबंध युग्म शब्द युग्म लाल एवं रंग में है, उसी प्रकार अंतर संबंध निम्न में से किस शब्द युग्म में है? तो ये जल एवं द्रव है, क्योंकि लाल एक रंग है तो जल एक द्रव हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, छह टीमों की एक फुटबॉल प्रतियोगिता में प्रत्येक टीम को शेष अन्य सभी टीमों से एक एक मैच खेलना है। प्रतियोगिता में कुल कितने मैच खेले जाएंगे? तो पंद्रह मैच हो जाएंगे। अगला प्रश्न पूछा गया था, किसी विद्यालय में फॉर्म जमा करवाने के लिए एक पंक्ति में रमेश आगे से दसवें स्थान पर और सुरेश पीछे से पंद्रहवें पाँचवें स्थान पर खड़े हैं। <clears throat> यदि दोनों आपस में स्थान बदल लेते हैं तो रमेश आगे से उन्नीसवें और सुरेश की स्थिति कौन सी हो जाएगी? यानी सुरेश कौन से स्थान पर हो जाएगा? चौदहवें स्थान पर। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक विद्यालय में पहला पीरियड साढ़े आठ बजे शुरू होता है प्रातः और चौथा पीरियड दोपहर को ग्यारह बजे के तीस मिनट पर समाप्त हो जाता है, तो प्रत्येक पीरियड की अवधि समान है और दो पीरियडों के मध्य चार मिनट का समय अंतराल है, तो एक पीरियड की अवधि कितनी है? बयालीस मिनट हो जाएगी सही उत्तर। अगला प्रश्न पूछा गया था, किसी एक संख्या में सात जोड़कर उसका सात से गुणा करके उसमें ग्यारह जोड़ने पर परिणाम सात सौ साठ होता है, तो संख्या क्या है? यानी सौ संख्या है, सात जोड़ने पर सात से गुणा करोगे तो सात सौ साठ हो जाएगा उत्तर, सौ संख्या ऐसी है। <clears throat> अगला प्रश्न पूछा गया था, कैव एवं ख दो शहर एक सीधी सड़क पर स्थित है, तीन सौ किमी दूरी पर स्थित है। कै और ख शहर है, तीन सौ किलोमीटर दूरी पर एक सड़क पर स्थित है। राम साठ किमी प्रति घंटे की स्थिति से एक कार क शहर से ख शहर की ओर चलाता है। उसी प्रकार शाम श्याम भी अपनी कार 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ख शहर से क शहर की ओर चलाता है। तो बताइए दोनों आपस में किस समय मिलेंगे? तो 120 किलोमीटर दूरी पर दो घंटे बाद मिलेंगे। एक थैले में एक रुपये और पचास पैसे के सिक्कों की संख्या का अनुपात पाँच अनुपात नौ है। यदि थैली में कुल धनराशि का छिहत्तर रुपये है तो पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी? बहत्तर पैसे, बहत्तर सिक्कों की संख्या हो जाएगी, यानी छत्तीस रुपये हो जाएंगे पचास पैसे के। मोहन ने 280 सेमी लंबा एक पहाड़ी का टुकड़ा खरीदा। वह उसके दो टुकड़ों में इस प्रकार काटना चाहता है कि छोटे टुकड़े की लंबाई बड़े टुकड़े की लंबाई का पचहत्तर प्रतिशत अधिक है। इस प्रकार के काटे गए छोटे टुकड़े की लंबाई कितनी है? 120 सेंटीमीटर। अगला प्रश्न पूछा गया था चौवालीस, पचपन, छियासठ, अठासी, एक सौ दस, एक सौ तैंतालीस, तो अगली संख्या क्या होगी? एक सौ छिहत्तर हो जाएगा। अगला उत्तर सही हो जाएगा इसका। <clears throat> अगला प्रश्न पूछा गया था तालिका में खाली स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? सत्रह, पंद्रह, एक सौ दो, बारह, दस, यहाँ ऑप्शन दे रखा है तो खाली स्थान पर पचहत्तर आ जाएगा। अगला प्रश्न पूछा था यदि अंग्रेजी वर्णमाला को जेड से आरंभ करके विपरीत क्रम में लिखें और दाहिने ओर से सत्रहवें और बाएं ओर से बारहवें अक्षर के मध्य कौन सा अक्षर होगा? तो पी अक्षर हो जाएगा। संगीता ने अपने पिता के पचासवें जन्मदिन पर उसके लिए पचास गुब्बारे खरीदना तय किया। दुकानदार के पास खुले गुब्बारे नहीं होकर के केवल सात और बारह के पैकेट में थे, जिनका मूल्य क्रमशः एक सौ पचहत्तर रुपये और ढाई सौ रुपये प्रति पैकेट था। संगीता ने पचास ही गुब्बारे खरीदे तो दुकानदार को कितने रुपए का भुगतान किया? संगीता ने ग्यारह सौ रुपये दिए। एक व्यापारी के पास तीन प्रकार का तेल उपलब्ध है जिसकी मात्रा क्रमशः बयालीस, छप्पन और तिरसठ लीटर है। एक समान धारिता वाले डिब्बों में भरना चाहते हैं तो कितने डिब्बे की आवश्यकता होगी? तेईस डिब्बों की आवश्यकता हो जाएगी। सचिन दक्षिण की ओर क्रम सचिन दक्षिण की ओर चालीस मीटर चलकर वहां से दाहिनी ओर मुड़कर साठ मीटर चलता है, तत्पश्चात पुनः दाहिनी ओर मुड़कर अस्सी मीटर चलता है। अब सचिन अपने पहले स्थान से कितने मीटर की दूरी पर और किस दिशा में है? तो बहत्तर पॉइंट एक एक मीटर उत्तर पश्चिम की ओर स्थित है। एक व्यक्ति की वर्तमान आयु उसके पुत्र की आयु की पाँच गुना अधिक है। यदि सात वर्ष बाद दोनों की आयु का योग अड़सठ वर्ष हो तो पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है? नौ वर्ष हो जाएगी। अगला प्रश्न पूछा गया था एक किलोमीटर लंबी ट्रेन एक किमी प्रति घंटे की गति से एक किमी लंबी सुरंग को कितने समय में पार करेगी? यह प्रश्न बहुत बार रिपीट हुआ है, देख लो, आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। दो घंटे में। यदि किसी कूट भाषा में पुअर को छियासठ लिखा जाता है, ए एस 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 को इकतालीस लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में बॉय को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो सही उत्तर हो जाएगा चौवालीस। <clears throat> अगला प्रश्न पूछा गया था एक परीक्षा में एक प्रश्न को सही करने के लिए तीन अंक मिलते हैं, गलत करने पर एक अंक काट लिया जाता है। यदि किसी छात्र ने कुल 110 प्रश्न हल करके दो सौ छियासी अंक प्राप्त किए तो उसने कितने प्रश्नों के गलत उत्तर दिए हैं? ग्यारह प्रश्नों के गलत उत्तर दिए।
अगला प्रश्न है, एक पानी के जहाज में 1500 सैनिकों के लिए पाँच दिन का भोजन है। पंद्रह दिन बाद 500 सैनिक छोड़कर जहाज छोड़कर चले जाते हैं। अब भोजन उपलब्ध से सैनिकों के लिए कितने दिन चलेगा? 45 दिन। यहाँ 45 दिनों के लिए भोजन है, पाँच दिन की बजाय आप यहाँ पढ़ेंगे 45 दिन का भोजन है, तो सही उत्तर हो जाएगा 45 दिन चलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, नीचे दिए गए कथन के आधार पर कुछ निष्कर्ष दिए गए हैं, इनका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सभी बसें सड़क है, सभी नदी, सभी सड़क नदी है, सभी बसें नदी है, कुछ सड़कें बस है, कुछ नदियां सड़क है, कुछ नदियां बस है, तो सही है, सभी सही है। ऑप्शन नंबर चार इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक परीक्षा में प्रत्येक विद्यार्थी ने हिंदी या अंग्रेजी या दोनों विषय लिए। अस्सी प्रतिशत विद्यार्थियों ने हिंदी विषय लिया। अंग्रेजी विषय लेने वाले विद्यार्थियों की संख्या हिंदी विषय लेने वाले विद्यार्थियों की संख्या की आधी है। ऐसी स्थिति में कितने विद्यार्थियों ने दोनों विषय विषय लिए? तो बीस प्रतिशत विद्यार्थियों ने। अगला प्रश्न दिया गया है, नीचे दिए गए कथन के आधार पर निष्कर्ष निकालने हैं, आपको उत्तर देना है। कुछ फल जड़ें होती है, कुछ फल बीज होते हैं, सभी फल जो जड़ नहीं है बीज होते हैं। कुछ जड़ें बीज होती है, कुछ फल या तो जड़ है या बीज है, सभी फल न तो जड़ है और न ही बीज है। ऑप्शन स और द सही हो जाएंगे, यानी कि कुछ फल या तो जड़ है या बीज है, या सभी फल न तो जड़ है और न ही बीज है। ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अगला प्रश्न पूछा गया था, यदि प्लस का अर्थ गुणा माइनस का अर्थ भाग हो तो एक प्लस एक माइनस एक प्लस एक माइनस एक का वास्तविक मूल्य क्या होगा? तो एक हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न था, अट्ठारह बयालीस छः के समान अंतर संबंध वाला निम्न में से कौन सा विकल्प सही है? तो यहाँ हो जाएगा पंद्रह पैंतीस और पाँच। ऑप्शन नंबर तीन सही हो जाएगा। रवि ने अपनी साइकिल ग्यारह सौ सत्तर रुपये में बेच दी। साइकिल को उसने खरीद खरीदे गए मूल्य के मूल्य से दस प्रतिशत कम मूल्य पर बेची है। रवि को कितने रुपए की, कि कितने रुपए में साइकिल खरीदी थी? तेरह सौ रुपये में खरीदी, दस प्रतिशत की हानि हुई है रवि को। अगला प्रश्न पूछा गया था, छह छात्रों ने चालीस मीटर की दौड़ में भाग लिया। राम ने अमर एवं दो अन्य छात्रों के बाद दौड़ समाप्त की। अमर ने समीर के बाद दौड़ समाप्त की। फिरोज ने समीर से पहले दौड़ समाप्त की। विनोद ने हरीश से पहले दौड़ समाप्त की। इस दौड़ में पांचवें स्थान पर कौन सा छात्र रहा? विनोद।
किसी ठोस घनाकार आकृति को सभी बाहरी सतहों को एक समान रंग में रंगा गया है तथा उससे इस प्रकार काटा गया है कि उसके चौंसठ बराबर घन बन सकते हैं। इन चौंसठ घनों में से ऐसे घनों की संख्या कितनी होगी जिनकी केवल एक ही सतह रंगीन हो? चौबीस सतह ऐसी होगी जो केवल एक साइड से कलर में होगी। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक व्यक्ति के चित्र की ओर संकेत करते हुए विजय ने कहा कि उनकी माँ मेरे पिता के पुत्र की पत्नी है। यदि विजय के कोई सगा भाई या सगी बहन नहीं है तो उस चित्र में विजय से किस प्रकार से संबंधित है? पुत्र के। अगला प्रश्न पूछा गया था, यदि किसी कूट भाषा में मंकी को W E C I L M K लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में टाइगर को क्या लिखेंगे? तो P C E G R, option number तीन सही हो जाएगा। एक बंदर एक खंबे पर पहले मिनट में आठ मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में दो मीटर नीचे खिसक जाता है। यदि खंबे की कुल लंबाई बासठ मीटर हो तो बंदर उस खंबे पर चढ़ने में कितना समय लेगा? <clears throat> एक मिनट में, एक दिन में कितना एक मिनट में कितना चढ़ता है? आठ मीटर, दो मीटर उतर जाता है, यानी दो मिनट में कितना चढ़ा? छः मीटर। सीधा सा उन्नीस मीटर में वो खंबे पर पूरा चढ़ जाएगा। प्रश्न बहुत बार रिपीट हुआ है। <clears throat> भाग ब बहुत ही महत्वपूर्ण है सभी के लिए। जल का घनत्व किस तापमान पर अधिकतम होता है? तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पर। निम्नलिखित कवियों का सही कालानुक्रम कौन सा है? कालिदास हुए थे सबसे पहले, उसके बाद कबीरदास, सूरदास, तुलसीदास और गालिब। यह सही क्रम हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। भारतीय संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो तीन सौ अड़सठ में भारतीय संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। भारत की संसद से तात्पर्य है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। <clears throat> ऑप्शन नंबर सी, यह प्रश्न भी रिपीट हुआ है। टीवी का रिमोट कंट्रोल किन तरंगों के आधार पर कार्य करता है? तो इन फ्राई रेड के कार्य पर आधारित है। राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को देता है, सही उत्तर हो जाएगा। राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम के निम्न आंदोलन का सही कालानुक्रम क्या हो जाएगा? तो इस का सही हो जाएगा। पहले ही सबसे पहले किया गया था वो चंपारण आंदोलन था, उसके बाद असहयोग, सविनय अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन। चार नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। किसी राज्य में मंत्री परिषद के सदस्यों की अधिकतम संख्या विधानसभा के कुल सदस्यों के कितने प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती? पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती। तो राजस्थान में तीस से अधिक मंत्री परिषद में मंत्री सदस्य नहीं बन सकते। गुप्त काल में व्यापारियों के प्रमुख को किस नाम से जाना जाता था? तो स्वा सार्थवाहा के नाम से जाना जाता था।
निम्न में से कौन सी वास्तविक मछली है? तो यहाँ व्हेल मछली है, वो वास्तविक मछली है, बाकी सब नकली मछलियाँ हैं। राजस्थान में लोकसभा व राज्यसभा की कुल मिलाकर के कितनी सीटें हैं? तो पैंतीस, दस सीटें राज्यसभा की, पच्चीस सीटें लोकसभा की। निम्न में से कौन सा कथन सही है? तीस डिग्री फ़ॉरेनहाइट बराबर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस होता है। सही ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। महाभारत काल में पांडवों ने अपना अज्ञातवास विराटनगर में बताया था। ये किस महाजनपद की राजधानी थी? तो ये मत्स्य जनपद की राजधानी थी विराटनगर। हाल ही में बहुचर्चित स्वीप कार्यक्रम जिस किस अभियान से संबंधित है? तो मतदाताओं को मतदान हेतु प्रेरित करने से संबंधित है स्वीप। अगला प्रश्न पूछा गया था, मोबाइल फ़ोन में सिम का अर्थ क्या है? सिम का अर्थ यानी कि सिम का पूरा नाम बताना है आपको। सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। सिम का अर्थ है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल्स। बहुत अच्छा प्रश्न पूछा था। निम्न में से कौन सा राज्य समूह है चाय का सर्वाधिक उत्पादन करता है? तो यहाँ असम, पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु चाय का उत्पादन सर्वाधिक करते हैं। निम्न में से किस राज्य समूह का एक ही उच्च न्यायालय है? तो यहाँ पंजाब और हरियाणा का एक ही उच्च न्यायालय चंडीगढ़ में है। निम्न में से कौन सी समाचार एजेंसी है? ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा गया है, आप इनसे ध्यान से देखिए इस प्रश्न को। निम्न में से कौन सी समाचार एजेंसी है? यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है ऑप्शन था। तो यहाँ यूटीआई, पीटीआई, यूएनआई और वार्ता। यहाँ पीटीआई, यूएनआई और वार्ता तीनों है। यूटीआई एक ऐसी समाचार एजेंसी नहीं है। ऑप्शन नंबर एक सही है। यहाँ समाचार एजेंसी है कि बजाय नहीं है, पढ़े आप। यह प्रश्न भी रिपीट हुआ है। तीन बीघा गलियारा किन दो देशों को आपस में जोड़ता है? तो भारत और बांग्लादेश को तीन बीघा गलियारा आपस में जोड़ता है। भारत और यूनानी कला शैली के मिश्रण को किस कला शैली के नाम से जाना जाता है? तो गांधार शैली के नाम से जाना जाता है। फिल्म भाग मिल्खा भाग के निर्देशक का नाम क्या था? राकेश ओम प्रकाश मेहरा। भगत सिंह ने किस स्थान पर बम फेंका था? तो ये सेंट्रल असेंबली में भगत सिंह ने अपना बम फेंका था। अगला प्रश्न, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस शहर की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो मुंबई की जनसंख्या 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक है। अंटार्कटिका में स्थित की गई प्रथम भारतीय स्थानीय प्रयोगशाला को किस नाम से जाना जाता है? तो दक्षिणी गंगोत्री <clears throat> के नाम से जाना जाता है। वर्ष 2016 में ओलंपिक खेल किस देश में आयोजित किए जाएंगे? तो यहाँ ब्राजील में होंगे। वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? तो क्षोभमंडल सबसे निचली परत है। नक्सलवाद की जन्मस्थली नक्सलवाड़ी निम्न में से किस राज्य से संबंधित है? तो ये पश्चिम बंगाल से है। विश्व में सर्वाधिक लंबी तटरेखा किस खाड़ी की है? तो ये बंगाल की खाड़ी की विश्व में सबसे लंबी तटरेखा की की खाड़ी है।
एटीएम मशीन का पूरा नाम क्या है? ऑटोमेटेड ट्रेलर मशीन है। मार्टिन लूथर किंग ने किस देश में अश्वेतों के लिए अधिकारों के लिए संघर्ष किया था? तो ये अमेरिका से संबंधित है मार्टिन लूथर। अब भाग छः की बात करते हैं, जहां राजस्थान जीके से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, प्रश्न संख्या नंबर सिक्सटी वन, हल्दी घाटी एवं खानवा से संबंधित जिलों का क्रमश सही युग्म कौन सा है? हल्दी घाटी कौन से में है? हल्दी घाटी राजसमंद में है और खानवा का युद्ध भरतपुर में लड़ा गया था, तो भरतपुर राजसमंद और भरतपुर सही हो जाएगा। इकसठ का चार नंबर, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का राजपूताना में में आरंभ कहाँ से हुआ था? तो नसीराबाद से हुआ था अठारह सौ सत्तावन का संग्राम राज राजस्थान में। <clears throat> राणा कुंभा द्वारा निर्मित अचलगढ़ का किला किस स्थान पर स्थित है? तो ये माउंट आबू में है। निम्न में से कौन सी भू राजस्व व्यवस्था राजा टोडरमल से संबंधित है? तो ये जरीब की जो व्यवस्था है वो टोडरमल ने शुरू की थी। सागरमल गोपा का संबंध जैसलमेर से है। मकराना में मिलने वाला विश्व प्रसिद्ध संगमरमर किस किस्म का है? तो ये कैल्साइट किस्म का संगमरमर पाया जाता है। निम्न में से किस राजा का अभिनव भरताचार्य हिंदू सुल्तान साप गुरु राय रायन और दान गुरु की उपाधियों से नवाजित किया जाता है? तो राणा कुंभा है। सीताबाड़ी निम्न में से किस जनजाति से संबंधित है? तो ये सहरिया जनजाति से संबंधित है सीताबाड़ी। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से किस स्थान पर राजस्थान की सबसे प्राचीन सभ्यता के अवशेष पाए गए हैं? तो ये कालीबंगा में हड़प्पा सभ्यता के अवशेष पाए गए। तो रॉक फॉस्फेट की खान कहाँ पर स्थित है? तो ये झामरकोटड़ा उदयपुर में स्थित है। ऊँट की खाल पर चित्रांकन किस कला शैली की विशेषता है? तो ये बीकानेर शैली की विशेषता है। भारत में टंगस्टन की एकमात्र खान डेगाना में स्थित है। पूरा उत्खनन स्थल बागौर और नाडोल क्रमश किन जिलों में स्थित है? तो बागौर <clears throat> भीलवाड़ा में और नाडोल पाली में स्थित है। निम्न में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित है? तो यहाँ केवला देव है, वो भरतपुर में, बाकी सब गलत है। थार मरुस्थल का विस्तार किन राज्यों में है? तो ये राजस्थान, पंजाब, गुजरात और हरियाणा में स्थित है। बेराट में जो पुरातात्विक अवशेष मिले हैं वे किस काल से संबंधित है? तो ये मौर्य काल से संबंधित है। ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, राजस्थान की स्थलीय सीमा कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो पांच राज्य हैं। बीकानेर में प्रवाहित होने वाली नदी कौन सी है? तो यहाँ आपको बता देते हैं, बीकानेर में कोई भी नदी प्रवाहित नहीं होती है। राज्य राजस्थान का राज्य वृक्ष है और राज्य पशु का सही सम्मिलित राज्य वृक्ष खेजड़ली और पक्ष पक्षी की बात करें, पशु की बात, राज्य वृक्ष पशु का सही क्रम तो गोडावण, खेजड़ली और चिंकारा हो जाएगा सही ऑप्शन चार। राजस्थान में गैस आधारित थर्मल पावर स्टेशन कहाँ पर स्थित है? तो ये धौलपुर में स्थित है। वीर विनोद पुस्तक के रचयिता श्याम श्यामल दास राणा पूंजा किस राजा का सेनापति था? तो ये राणा प्रताप का सेनापति था राणा पूंजा। कृष्ण मृग किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? तो ये ताल छापर में यह प्रश्न हर परीक्षा में पूछा गया राजस्थान पुलिस की। निम्न में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? तो यहाँ लहसुन बारह में, मेहंदी सोजत में, ये सब गोल जालोर में, किन्नू की बात करें तो गंगानगर में सबसे अधिक होते हैं। यहाँ बूंदी लिख रखा है तो बूंदी गलत हो जाएगा। कांठल की गंगा और कामधेनु के नाम से प्रसिद्ध नदियों निम्न में से सही कौन सी है? तो यहाँ माही और कामधेनु, कांठल की गंगा माही को और कामधेनु चंबल को कहते हैं। अगला प्रश्न, नाथद्वारा में श्रीनाथ जी की मूर्ति को किस ने प्रतिष्ठापित करवाया था? तो महाराणा राय सिंह ने, यानी कि राज सिंह ने यहाँ प्रतिष्ठित करवाया था। तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को स्थापित वृहद राजस्थान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो हीरालाल शास्त्री थे। निम्न में से किस जिले से चंबल नदी नहीं गुजरती है? तो यहाँ झालावाड़ से नहीं गुजरती है, चित्तौड़, कोटा और धौलपुर से निकलती है। महर्षि दयानंद का स्वर्गवास निम्न में से किस स्थान पर हुआ था? तो ये जयपुर में हुआ था। अगला प्रश्न, निम्न में से किसे माउंट आबू के इस राजस्थान में मिले में महत्वपूर्ण योगदान था? तो गोकुल भाई भट्ट का महत्वपूर्ण योगदान था माउंट आबू का राजस्थान में मिले। बाताल बातारी फुलवारी नामक ग्रंथ के रचयिता विजय दान दे था। और 2011 की जनगणना के आधार पर राजस्थान के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो सर्वाधिक महिला साक्षरता जयपुर में है, ये गलत है। बाकी सब सही है। न्यूनतम साक्षरता जालोर में है, महिला साक्षरता का सर्वाधिक वृद्धि डूंगरपुर में है, न्यूनतम साक्षरता प्रतापगढ़ में पुरुष की, सब सही है। एक नंबर गलत हो जाएगा। मोताना प्रथा के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ किसी व्यक्ति की संदिग्ध मृत्यु होने पर मृत्यु स्थान के स्वामी से हर्जाना वसूलना ही मोताना कहलाता है। अरावली पर्वत श्रृंखला की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो यहाँ शेर सबसे दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। जयपुर शहर को गुलाबी रंग किस राजा ने करवाया था? तो यह राम सिंह द्वितीय ने करवाया था। यह प्रश्न भी रिपीट हुआ है। राजस्थान के किन जिलों में पुलिस अधिकारियों को कार्यालय मजिस्ट्रेट की शक्तियां प्राप्त है? तो जयपुर और जोधपुर में मजिस्ट्रेट की कार्यालय कार्यपालक शक्तियां प्राप्त है। निम्न में से किस जिले में कोई राष्ट्रीय उद्यान नहीं है? तो यहाँ गंगानगर में कोई भी राष्ट्रीय उद्यान नहीं है। अगला प्रश्न था, निम्न में से किस स्थान पर इतिहास में जौहर होने का उल्लेख नहीं पाया गया है? तो सिरोही में कोई भी उल्लेख नहीं है, गागरोन, जालोर और रणथंभौर में मिला था। निम्न में से किसने राजस्थान की बहरूपिया कला को विदेशों में प्रदर्शित किया है? तो यहाँ जानकी लाल भांड इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न था, पर्यटन की दृष्टि से स्वर्णिम चतुर्भुज गोल्डन ट्रायंगल किसे कहा जाता है? तो यहाँ जयपुर, आगरा और दिल्ली को गोल्डन ट्रायंगल कहा जाता है। राजस्थान का जलियांवाला बाग के नाम से प्रसिद्ध स्थान मानगढ़ धाम किस जिले में है? तो ये बांसवाड़ा में स्थित है। राजस्थान दक्षिणी राजस्थान की जनजातियों में बड़ालिया का क्या अर्थ है? तो दो पक्षों के मध्य विवाह संबंध में मध्यस्थता करने वाला क्या कहलाता था? बड़ालिया कहलाता था। सवाई जयसिंह द्वारा निर्मित वेदशालाएं जंतर मंतर उनमें से किस शहर में नहीं है? तो यहाँ मथुरा, उज्जैन और दिल्ली में बनवाई थी। भोपाल में उन्होंने नहीं करवाई थी, इसके स्थान पर जयपुर में करवाई थी। पांच वेदशालाएं बनाई थी इन्होंने। निम्न में से कौन टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक है? तो यहाँ <clears throat> आमिर खां पिंडारी इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से किस शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति का संबंध राजस्थान से है? तो कथक उत्पत्ति का संबंध राजस्थान से। भील ग्रासिया जनजाति में दापा का अर्थ क्या है? कन्या पक्ष द्वारा वर पक्ष से कन्या के बदले में ली जाने वाली धनराशि दापा कहलाती है। राजपूताना नाम का प्रयोग सर्वप्रथम कब और किसने किया था? तो यहाँ 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस ने किया था। निम्न में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? सज्जनगढ़ उदयपुर में, नाहरगढ़ अजमेर में, मेहरानगढ़ जोधपुर में और लोहागढ़ भरतपुर में है। तो ऑप्शन नंबर बीस गलत हो जाएगा, नाहरगढ़ जयपुर में है। अगला प्रश्न, राजस्थान में शीतकाल में होने वाली वर्षा मावठ किन कारणों से होती है? तो ये पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। अगला प्रश्न, उदय उदयनाथ पर्वत राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो अलवर में स्थित है। जिप्सम एवं लिग्नाइट के प्रचुर भंडार वाले जिलों का क्रमशः सही सम्मिलित युग्म कौन सा है? तो यहाँ बीकानेर और बाड़मेर में लिग्नाइट और जिप्सम के प्रचुर मात्रा में भंडार मिले हैं। जोधपुर के निकट ओसिया में स्थित मंदिर समूह किस राजस्थान की किसकी देन है? तो प्रतिहार कालीन ये मंदिर मिले हैं। राजस्थान के नवगठित तैंतीसवें जिले प्रतापगढ़ का गठन किन जिलों के क्षेत्रों को मिलाकर किया गया? तो यहाँ बांसवाड़ा, उदयपुर और चित्तौड़ से प्रतापगढ़ का निर्माण हुआ है। वैशाख शुक्ल तृतीया एवं श्रावण कृष्ण पंचमी में कौन सा त्यौहार पड़ते हैं? तो यहाँ आखा तीज वैशाख शुक्ल तृतीया को और नाग पंचमी श्रावण कृष्ण पंचमी को पड़ती है। अगला प्रश्न पूछा गया था, राजस्थान का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? अगला प्रश्न पूछा गया था, राजस्थान का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? तो सही उत्तर इसमें हो जाएगा उदयपुर। यहाँ ऑप्शन गलत दिए गए हैं। निम्न में से किस नदी के किनारे स्थित गणेश्वर एवं ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं? तो ये कांतली नदी के किनारे गणेश्वर सभ्यता के अवशेष मिले। राजस्थान के लोकवाद्य यंत्रों के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ फूक वाद्य यंत्र बांकिया एवं करण को मांगलिक अवसरों पर नहीं बजाया जाता, ये ऑप्शन गलत है, बाकी सब सही है। निम्न में से कौन सा राजस्थान के लोक देवता नहीं है? तो यहाँ गोगा जी, रामदेव जी और पाबू जी है, नामदेव जी राजस्थान के लोक देवता नहीं है। शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा रचित ग्रंथ रूप मंडन का संबंध किस विषय से है? तो ये मूर्ति कला से संबंधित है। अजमेर की अन्ना सागर झील में किस नदी का पानी आता है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, बांडी नदी का पानी आता है अजमेर की अन्ना सागर झील में। ये थे राजस्थान पुलिस भर्ती परीक्षा 2014 परीक्षा में पूछे गए प्रश्न। आपको हमारी ये सीरीज अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक कर देना, अपने मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करना, ताकि वो भी आप आप ही की तरह राजस्थान पुलिस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, ऐसे यूज़फुल वीडियो उनको भी मिल सके। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। राजस्थान पुलिस भर्ती परीक्षा के सभी मॉडल्स पेपर हम आपको उपलब्ध करवाएंगे। जय हिंद, जय भारत।